हेलो दोस्तों, मैं prashant examrays के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो पे मैं Nuclear Fuel Complex यानी कि NFC में जो पेपर कंडक्ट होता है chemical plant operator का, उसके Modal Paper को मैंने इस वीडियो पे लिया है। प्लीज़ आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको पता चल सके एग्जाम पे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों इस Modal Paper में मैंने जितने भी क्वेश्चन लिए हैं पूरी तरह से सिलेबस पर आधारित है और एग्जाम पे ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि उनकी प्रिपरेशन भी अच्छी हो सके। चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन को देख लेते हैं। NFC यानी कि Nuclear Fuel Complex हाल ही में जो पेपर कंडक्ट कराने वाला है chemical प्लांट ऑपरेटर का, उसके एग्जाम पैटर्न को देख लेते हैं एक बार। तो दोस्तों जो ये एग्जाम होता है तीन स्टेज पे होता है। पहले स्टेज पे आपको प्रीलिम टेस्ट देना पड़ेगा, दूसरे स्टेज पे आपको एडवांस टेस्ट देना पड़ेगा और तीसरे स्टेज पे आपको स्किल टेस्ट देना पड़ेगा। ठीक है, यदि आप प्रीलिम टेस्ट को पास कर लेते हैं तो आपको एडवांस टेस्ट देने के लिए एलिजिबल होंगे। यदि आप एडवांस टेस्ट को भी पास कर लेते हैं तो ही आप स्किल टेस्ट दे पाएंगे। ठीक है, यानी कि आपको तीनों पेपर को क्वालिफाई करना पड़ेगा। लेकिन जो आपकी मेरिट डिसाइड होती है तो एडवांस टेस्ट के आधार पर ही डिसाइड होती है, यानी कि प्रीलिम टेस्ट और स्किल टेस्ट आपको सिर्फ पास करना होता है। ठीक है, मुझे उम्मीद है आप सभी लोग इसके एग्जाम पैटर्न को समझ गए होंगे। चलिए अब discuss करते हैं प्रीलिम टेस्ट के बारे में कि प्रीलिम टेस्ट में कैसे क्वेश्चन आते हैं और कितने मार्क्स के क्वेश्चन रहते हैं। तो दोस्तों जो ये प्रीलिम टेस्ट होता है इसमें पचास क्वेश्चन आते हैं और ये कितने मार्क्स के क्वेश्चन रहते हैं, एक सौ पचास मार्क्स के क्वेश्चन रहते हैं, यानी कि पर क्वेश्चन तीन मार्क्स का रहता है। और इसमें टोटल टाइमिंग मिलती है आपको सिक्सटी मिनट की, यानी कि एक घंटे की आपको टाइमिंग दी जाती है। दोस्तों जो प्रीलिम टेस्ट होता है इसके कुछ इंस्ट्रक्शन होते हैं, तो एक बार उसे देख लेते हैं। तो दोस्तों जो पेपर होता है इस पर पचास क्वेश्चन आते हैं, आप सभी लोग जानते ही होंगे। तो ये पचास क्वेश्चन तीन पार्ट में डिवाइड होते हैं। पहले पार्ट में आपको मैथ के बीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, दूसरे पार्ट में आपको साइंस के बीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और तीसरे पार्ट में आपको करंट अफेयर और जनरल नॉलेज के दस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ठीक है, दूसरे पॉइंट पे बोला गया है कि all question query all equal marks, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन के लिए समान मार्क्स है। यदि आप किसी क्वेश्चन के आंसर को सही करते हैं तो उसके लिए तीन मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है, और यदि आप किसी क्वेश्चन को गलत करते हैं तो उसके लिए माइनस वन मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है, मुझे उम्मीद है आप सभी लोग इसके एग्जाम पैटर्न को अच्छी तरह समझ गए होंगे। चलिए अब discuss करते हैं प्रीलिम टेस्ट के Modal Paper को। क्वेश्चन नंबर वन है, श्रेणी एक से लेकर सौ तक के पदों का योगफल कितना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी लोग से बनता भी होगा। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे श्रेणी क्या दी है, श्रेणी यहाँ पे दी है एक दो तीन डैश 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 सौ यहाँ पे। ठीक है, अब इसके बाद क्या बोला है, इनका योगफल ज्ञात करना है। तो आप सभी लोग देख रहे होंगे यहाँ पे प्रथम पद दिया हुआ है और अंतिम पद दिया है। ठीक है, तो आप सभी लोग जानते होंगे जब प्रथम पद और अंतिम पद दिया रहे तो उसके लिए फॉर्मूला होते हैं। फॉर्मूला क्या है आप सभी लोग ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे प्रथम पद होगा, ठीक है, प्रथम पद प्लस अंतिम पद अंतिम पद बटे दो इंटू पदों की संख्या। ठीक है, ये एक फार्मूले रहता है, इस फार्मूले की मदद से आप इस सीरीज के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकेंगे। ठीक है, तो आप सभी लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे प्रथम पद क्या होगा, तो यहाँ पे प्रथम पद रहेगा एक और अंतिम पद क्या रहेगा, सौ रहेगा। और पदों की संख्या कितनी रहेगी, एक से लेकर सौ तक आप जब गिनती करेंगे तो यहाँ पे कितने पद रहेंगे, सौ रहेंगे। तो यहाँ पे कितना लिखेंगे हम, यहाँ पर एक प्लस सौ बटे दो इंटू यहाँ पे पदों की संख्या कितनी है, सौ है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया सौ। ठीक है, अब सौ में जब हम दो का भाग लगाएंगे तो कितना आ जाएगा, पचास आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक और सौ को आपस में जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ एक। तो यहाँ पर लिख हम लिखेंगे कि एक सौ एक इंटू पचास बराबर पचास पचास इसका राइट आंसर रहेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी संख्या को इक्यानवे से भाग देने पर शेषफल सत्रह प्राप्त होता है, तो उसी संख्या को तेरह से भाग देने पर शेषफल कितना प्राप्त होगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो क्या करना अपने को, क्या बोला, किसी संख्या को, ठीक है, किसी संख्या को इक्यानवे से भाग देने पर शेषफल कितना प्राप्त होता है, सत्रह प्राप्त होता है, तो उसी संख्या को तेरह से भाग देने पर शेषफल कितना प्राप्त होगा, हमें यह याद करना है। तो क्या करना अपने को, जो ये शेषफल दिया रहता है ना, जो शेषफल दिया रहता है और इसके बाद जो संख्या दी रहती है उस संख्या को आपस में भाग लगा दीजिए, आंसर आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे शेषफल कितना दिया है, यहाँ पे शेषफल अपने को दिया है सत्रह। ठीक है, इसके बाद द्वितीय भाजक मतलब जैसे भाग देना है, द्वितीय भाजक यहाँ पर हम लिखेंगे, द्वितीय भाजक यहाँ पे कितना है, द्वितीय भाजक अपना है तेरह। आप सोच रहे हैं यहाँ पे हमने द्वितीय भाजक क्यों लिखा है, यहाँ पे प्रथम भाजक क्या है, इक्यानवे है। क्या है कि किसी संख्या को इक्यानवे से, यानी कि प्रथम भाजक यहाँ पे कितना रहेगा, इक्यानवे। ठीक है, ये प्रथम भाजक रहेगा। तो अपने को क्या करना है, शेषफल में द्वितीय भाजक को भाग दे देना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, सत्रह डिवाइड बाई तेरह। ठीक है, जब हम सत्रह में तेरह का भाग देंगे तो शेषफल कितना प्राप्त होगा, चार प्राप्त होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लघुत्तम अभाज्य संख्या कौन सी है, बताइए इन सभी चार ऑप्शन में कौन लघुत्तम अभाज्य संख्या है, यानी कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है। तो आप सभी लोग बताएं अभाज्य संख्या किसे कहते हैं। तो अभाज्य संख्या वे संख्याएं होती हैं जिनके केवल दो गुणनखंड होते हैं, पहली वह स्वयं होती है और दूसरी एक होती है, उसको कहते हैं अभाज्य संख्या। तो एक बार एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। यहाँ पे दो दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे दो दिया हुआ है, तो दो में सिर्फ दो का भाग जा सकता है और एक का भाग जा सकता है, इसके अलावा अदर किसी संख्या का भाग नहीं जा सकता। इसलिए यहाँ पे लघुत्तम अभाज्य संख्या कौन सी होगी, दो होगी, यानी कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है, दो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसे सॉल्व करना पड़ेगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को एक बार लिख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोला है, अंडर रूट दो सौ छप्पन, ठीक है, अंडर रूट दो सौ छप्पन divide by under root x बराबर एक बटे तीन। ठीक है, तो इसे सॉल्व करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को फिर सॉल्व करते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अंडर रूट दो सौ छप्पन बटे एक्स, ठीक है। भाग के सिंबल को हमने इस टाइप से लिख दिया और यहाँ पे एक बटे तीन तो है ही। अब क्या करना है, दोनों पक्षों का वर्ग कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। हमने इसका भी वर्ग कर दिया और इसका भी वर्ग कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, वर्गमूल से का वर्ग करेंगे तो हम कितना आ जाएगा यहाँ पे दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन बटे एक्स, और यहाँ पे कितना आ जाएगा एक बटे तीन का स्क्वायर कितना आएगा एक बटे नौ। बस आंसर आ गया, इसे सॉल्व कर दीजिए। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, तिर्यक गुणा करा दीजिए, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स बराबर दो सौ छप्पन इंटू नाइन। तो आप इसे सॉल्व कराएंगे तो कितना आ जाएगा तेईस सौ चार, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रिपल जीरो चार सौ इकतालीस का मान कितना होगा। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही पूछे जाते हैं। तो अपने को क्या करना है, यहाँ पे क्या लिया है, वर्गमूल कितना दिया है, वर्गमूल जीरो पॉइंट ट्रिपल जीरो चार सौ इकतालीस, ठीक है। आप सभी लोग ध्यान से देखिएगा, दशमलव के बाद कितनी संख्या है, दशमलव के बाद यहाँ पे छः संख्या है, तीन ये तीन ये, ठीक है। तो आप सभी लोग बताएं चार सौ इकतालीस का वर्गमूल कितना होता है, इक्कीस होता है, ठीक है। अब इसके बाद दशमलव के बाद यहाँ पे कितनी संख्याएं थी, छः थी। तो दशमलव के जब इसका वर्गमूल लेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे सिर्फ तीन संख्याएं ही रहेंगी, यानी कि zero point zero two one इसका राइट आंसर रहेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्ताईस की power two x minus one बराबर दो सौ तैंतालीस की पावर तीन, तब एक्स की वैल्यू को हमें फाइंड करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। यहाँ पे क्या बोला है, सत्ताईस की power two x minus one और यहाँ पे क्या बोला है दो सौ तैंतालीस की पावर तीन, ठीक है। तो हम सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं, सत्ताईस को हम लिख सकते हैं तीन की पावर तीन और यहाँ पे क्या लिख सकते हैं टू एक्स माइनस वन, और दो सौ तैंतालीस को अपन क्या लिख सकते हैं तीन की पावर पाँच और यहाँ पे तीन तो रह गए, तीन की पावर पाँच बराबर दो सौ तैंतालीस होता है। आप सभी लोग करके देख सकते हैं, ठीक है। अब क्या करते हैं, घातांक का आपस में गुणा हो जा, जाता है, हम सभी लोग जानते हैं। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, तीन की पावर तीन और यहाँ पे दो एक्स माइनस वन और यहाँ पे कितना आ जाएगा तीन की पावर पाँच और इनका आपस में गुणा हो जाएगा, ये रहेगा ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा तीन की पावर छः एक्स माइनस तीन बराबर तीन की पावर पंद्रह। आप सभी लोग देख रहे होंगे यहाँ पे तीन और यहाँ पे तीन, ठीक है। जब ये बराबर हैं तो इनकी घातें भी बराबर रहेंगी। तो हमने लिख दिया यहाँ पे छः एक्स माइनस तीन बराबर यहाँ पे कितना रहेगा पंद्रह रहेगा। तो आप सभी लोग सॉल्व कर दीजिए, इसको आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा पंद्रह प्लस तीन बराबर छः एक्स की वैल्यू यहाँ पे कितना आ जाएगा छः एक्स बराबर अठारह। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी तीन आ जाएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग समझ गए होंगे और इसे आप सॉल्व भी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसे आप सभी लोग ध्यान से देखिएगा, एक एक दशमलव आठ इंटू एक दशमलव आठ इंटू एक दशमलव आठ, ठीक है, माइनस एक दशमलव तीन इंटू एक दशमलव तीन इंटू एक दशमलव तीन। इसके बाद क्या बोला, एक दशमलव आठ इंटू एक दशमलव आठ प्लस एक दशमलव तीन इंटू एक दशमलव आठ प्लस एक दशमलव तीन और एक दशमलव तीन का आपस में गुणा है। तो आप सभी लोग देख रहे होंगे यहाँ पे एक फार्मूला बन रहा है। फार्मूला क्या बन रहा है, A cube minus B cube A square plus A B plus B square, ठीक है। तो इसका इसकी वैल्यू कितनी होती है, इसकी वैल्यू होती है अपनी ए माइनस बी, ठीक है, ये अपनी वैल्यू होती है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी रहेगी, ए की वैल्यू रहेगी यहाँ पे एक दशमलव आठ, ये ए की वैल्यू रहेगी, और बी की वैल्यू यहाँ पे कितनी रहेगी, एक दशमलव तीन, ठीक है। अब इसमें मान रख दीजिए आंसर आ जाएगा। तो अपने को क्या करना है, एक दशमलव आठ से एक दशमलव तीन को घटा देना, आंसर आ जाएगा। तो हमने लिख दिया एक दशमलव आठ माइनस एक दशमलव तीन, इसको आपस में घटा दीजिए तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव। तो कौन से ऑप्शन पे दिया है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन मार्क के स्थान पे हम एक्स ले लेते हैं। एक्स का यानी कि गुणा पैंतालीस परसेंट हमने लिख दिया, पैंतालीस बटे सौ। इसके बाद क्या बोला है, नब्बे प्लस नब्बे के कितने परसेंट बोला है, तीस परसेंट, हमने तीस परसेंट हमने यहाँ पे लिख दिया। इसके बाद क्या बोला है, दो सौ दस का, दो सौ दस का तीस प्रतिशत, ठीक है, दो सौ दस का तीस प्रतिशत यहाँ पे बोला है। तो आप इसे सॉल्व करना है बस। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, जीरो से जीरो कट गया, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सत्ताईस आ जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, जीरो से जीरो कट गया, यानी कि सत्ताईस और यहाँ पे तिरसठ आ जाएगा। यानी कि यहाँ पे लिखेंगे एक्स पैंतालीस बटे सौ प्लस यहाँ पे कितना आ जाएगा, सत्ताईस, और यहाँ पे अपना आ जाएगा तिरसठ, ठीक है। इतना आप सभी लोग को समझ में आ गया होगा। अब अपने को क्या करना है कि तिरसठ से सत्ताईस को घटा देना है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम पैंतालीस एक्स बटे सौ, और ये अपने को क्या करना है, तिरसठ से सत्ताईस को घटा देना है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, आप सभी लोग घटाइए, तो यहाँ पे छः, यहाँ पे छः आ जाएगा और यहाँ पे तीन आ जाएगा, ठीक है, छत्तीस आ गया। तो आप सभी लोग यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, पैंतालीस एक्स बटे सौ और यहाँ पे कितना आ गया, छत्तीस। अब क्या करना है, अपने को तिर्यक गुणा करा देना है। तो हमने तिर्यक गुणा करा दी तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, छत्तीस इंटू सौ, और यहाँ पे पैंतालीस तो रह गए। अब इसे दो से काट दीजिए तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, पचनाम पैंतालीस, और यहाँ पे कितने कर दिए, पाँच दूनी बीस, ठीक है। और यहाँ पे क्या कर दिए, नौ एकम नौ, नौ चौको छत्तीस। अब चार और बीस का आपस में गुणा होगा तो कितना आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग समझ गए होंगे। यदि आपको फिर भी किसी तरह का डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारह व तीस का तृतीय अनुपातिक क्या होगा? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। यहाँ पे क्या बोला, बारह व तीस का तृतीय अनुपातिक क्या होगा? तो हमने क्या कर दिया, बारह को हमने मान लिया ए और तीस को हमने मान लिया बी। ठीक है, जब भी तृतीय अनुपातिक की बात हो तो तृतीय अनुपातिक के लिए एक फार्मूला रहता है। फार्मूला क्या रहेगा, बी स्क्वायर बटे ए। ठीक है, एक फार्मूला है, इस फार्मूले की मदद से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व आसानी से कर सकेंगे। ठीक है, तो बी की वैल्यू हमने क्या बताया था, बी की वैल्यू को हमने बताया था तीस, तो तीस का स्क्वायर करना हम लिख दिए तीस इंटू तीस और बटे में क्या था, ए था, हमने लिख दिया ए। ठीक है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, नौ सौ बटे बारह, तीस और तीस का आपस में गुणा करा दिए तो नौ सौ आ गए और बारह तो है ही, तो अब बारह से नौ सौ को काट देंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, पचहत्तर आएगा। आप सभी लोग सॉल्व कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम किसी कार्य को दस दिन में तथा श्याम उसी कार्य को पंद्रह दिन में पूरा करता है, तो बताइए राम और श्याम मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा। बहुत ईजी क्वेश्चन है और आप सभी लोग से बंद भी जाएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे क्या बोला, राम किसी कार्य को, ठीक है, राम को हम मान लिए ए है, ठीक है, राम को हमने मान लिया ए और श्याम को हमने मान लिया बी। ठीक है, तो हम क्वेश्चन इस टाइप से हो जाए, ए किसी कार्य को कितने दिन में कर रहा है, दस दिन में कर रहा है, बी उस कार्य को कितने दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन में कर रहा है। तो इसके लिए मैंने एक फार्मूला बताया, तो फार्मूला क्या रहेगा, ए इंटू बी बटे ए प्लस बी। ठीक है, इस फॉर्मूले पे मान रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। आप सभी लोग सोच रहे होंगे ए और बी की वैल्यू क्या रहेगी, तो ए की वैल्यू यहाँ पे दस रहेगी और बी की वैल्यू यहाँ पे पंद्रह रहेगी। तो हमने लिख दिया दस इंटू पंद्रह बटे दस प्लस पंद्रह, यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक सौ पचास बटे पच्चीस, तो पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस छक्का एक सौ पचास, यानी कि छः दिन लगेंगे दोनों मिलकर कार्य करेंगे तो। ठीक है, option number B, option number A इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक त्रिभुज की कोई भुजा बारह सेंटीमीटर है तथा त्रिभुज की ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है, तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी लोग ध्यान से देखिएगा। तो आप सभी लोग बताएं त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होता है। त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई। ठीक है, यहाँ पे हमने लिख दिया आधार इंटू ऊंचाई। ठीक है, तो आप सभी लोग देखेंगे कोई भुजा, तो हम क्या कर देते हैं, उस भुजा को हम आधार मान लेते हैं। इसके बाद ऊंचाई तो दी ही हुई है, तो हमने लिख दिया एक बटे दो, आधार को हमने क्या मान लिया बारह और ऊंचाई को हमने क्या मान लिया आठ। ठीक है, इसे आप सॉल्व कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। तो दो एकम दो, तो चौको आठ, यानी कि बारह और चार का आपस में गुणा होगा तो कितना आ जाएगा अड़तालीस वर्ग सेंटीमीटर इसका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। I repeat, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाभ और हानि की गणना किस मूल्य पर की जाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर है लाभ और हानि की गणना हमेशा क्रय मूल्य पर की जाती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों जो NFC में पेपर कंडक्ट होता है chemical प्लांट ऑपरेटर का, उसमें स्टेज वन यानी कि प्रीलिम टेस्ट पे इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं। प्लीज़ आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके एग्जाम पे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि उनकी प्रिपरेशन भी अच्छी हो सके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो वर्गों के क्षेत्रफल में नौ अनुपात एक का, दो वर्गों के क्षेत्रफल में नौ अनुपात एक का अनुपात है तो उनकी भुजाओं का अनुपात क्या होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। यहाँ पे क्या बोला, दो वर्गों के क्षेत्रफल में कितना अनुपात है, नौ अनुपात एक है, तो उनकी भुजाओं का अनुपात कितना होगा? तो अपने को क्या करना है, दो वर्गों का क्षेत्रफल यहाँ पे दिया हुआ है तो हमने लिख दिया दो वर्गों का वर्गों का क्षेत्रफल का अनुपात कितना है, नौ अनुपात एक है। तो अपने को क्या करना है, भुजा का अनुपात ज्ञात करना है, भुजाओं का अनुपात। तो अपने को क्या करना है, इसका वर्गमूल ले लीजिए, बस इसका आंसर आ जाएगा। तो इसका वर्गमूल लेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन अनुपात एक। ठीक है, तीन अनुपात एक इसका राइट आंसर रहेगा। यानी कि जो क्षेत्रफल दिया जाता है उसका यदि हम वर्गमूल ले लेते हैं तो वही इसका भुजा का अनुपात आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मिलियन कितने के बराबर होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम पे। तो बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? तो इसका आंसर है एक मिलियन जो होता है तो दस लाख के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही ईजी है, आप सब लोग बस ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे क्या बोला है, सोलह घड़ियों और इक्कीस कैलकुलेटर का मूल्य कितना है, तीस हज़ार चार सौ पचासी है। तो बत्तीस घड़ियों और बयालीस कैलकुलेटर का मूल्य कितना होगा? ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे कितना बोला है, सोलह घड़ी, सोलह घड़ियों और यहाँ पे कितना है, इक्कीस कैलकुलेटर का मूल्य कितना है, तीस हज़ार चार सौ पचासी है। और क्वेश्चन पे क्या बोला है, बत्तीस घड़ियों और बयालीस कैलकुलेटर, तो हमने लिख दिया बत्तीस घड़ियों और बयालीस कैलकुलेटर का मूल्य कितना होगा, हमें यह ज्ञात करना है। तो आप सभी लोग ध्यान से देख रहे होंगे कि सोलह दूनी बत्तीस, इक्कीस दूनी बयालीस, यानी कि दो का हम इसमें गुणा करा देंगे तो इसका आंसर आ जाएगा। इसका दुगुना करना है यानी कि, ठीक है, इसका दुगुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सोलह का दुगुना करेंगे तो बत्तीस आ जाएगा, इक्कीस का दुगुना करेंगे तो बयालीस आ जाएगा। उसी प्रकार हम तीस हज़ार चार सौ पचासी का दुगुना करेंगे तो बत्तीस घड़ियों और बयालीस कैलकुलेटर का मूल आ जाएगा। तो हम क्या करते हैं, इसका दुगुना कर देते हैं। तो हमने लिख दिया तीस तीस हज़ार चार सौ पचासी इंटू दो, ठीक है, तो इसका गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे दस नौ सात, यहाँ पे कितना आ जाएगा साठ, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिता व पुत्र की औसत आयु 28 वर्ष है तथा इनकी आयु का अनुपात 31 वर्ष हो तो पिता की आयु ज्ञात कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। यहाँ पे जो अनुपात दिया है तो तीन अनुपात एक है, मिसप्रिंट हो गया है, ठीक है। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, पिता व पुत्र की औसत आयु 28 वर्ष है तथा उनकी आयु का अनुपात कितना है, तीन अनुपात एक है, तो पिता की आयु ज्ञात कीजिए। तो हमने मान लिया कि पिता की आयु कितनी हो गई, पिता की आयु को हमने मान लिया तीन एक्स, तो पुत्र की आयु कितनी हो जाएगी, पुत्र की आयु हो जाएगी एक्स। इसके बाद दूसरी लाइन पे क्या बोला है, उनकी आयु का औसत कितना है, अट्ठाईस वर्ष है। तो अपने को क्या करना है, इन दोनों की आयु को जोड़ देना है। तो हमने लिख दिया तीन एक्स प्लस एक्स बटे दो, ठीक है। औसत बोला ना, कितना दिया है, अट्ठाईस है, तो हमने लिख दिया अट्ठाईस। तो आप इसे सॉल्व कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, चार एक्स बटे दो, और यहाँ पे कितना आ जाएगा अट्ठाईस। दो से आप इसे काट दीजिए, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा टू एक्स बराबर अट्ठाईस, टू एक्स बराबर अट्ठाईस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू अपनी आ जाएगी चौदह आ जाएगी, ठीक है। और अपने को किसकी आयु याद करना है, एक्स की वैल्यू हमें फाइंड हो गई कितनी है, चौदह है। तो ये किसकी आयु है, पुत्र की आयु है। और हमें किसकी आयु ज्ञात करना है, पिता की आयु। तो पिता की आयु को हमने क्या माना था, तीन एक्स माना था, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे रख दीजिए, तो तीन और चौदह का आपस में गुण हो जाएगा तो कितना आ जाएगा बयालीस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉस नाइन्टी की वैल्यू कितनी होती है, बताइए कॉस नाइन्टी की वैल्यू कितनी होती है, बताइए। तो इसका आंसर है कि कॉस नाइन्टी की वैल्यू होती है जीरो, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे क्या बोला है, x plus one upon x, इसकी वैल्यू कितनी है, पाँच है। तो हमें क्या ज्ञात करना है, x square plus one upon x square की वैल्यू को हमें ज्ञात करना है। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो जो भी यहाँ पे संख्या दी रहती है, ठीक है, जो भी यहाँ पे संख्या दे रही दी रहती है तो उसका वर्ग करके दो हटा देना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे संख्या क्या दी है, यहाँ पे संख्या दी है पाँच, इसका अपने को वर्ग करना है, वर्ग करने के बाद दो को घटा देंगे तो इसका आंसर आ जाएगा। तो पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस माइनस दो बराबर तेईस, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, x square plus one upon x square की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तेईस आ जाएगी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है, ठीक है, जिसपे x बटे वन अपान एक्स बराबर कोई भी वैल्यू दी रहती है तो जो वैल्यू दी रहती है उसका वर्ग करके दो का घटा देते हैं, ठीक है। जब भी स्क्वायर की बात है तब ऐसा करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रक त्रिभुज की मध्यिकाओं को किस अनुपात में विभाजित करता है, तो बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है।
तो इसका आंसर है केंद्रक त्रिभुज की मध्यिकाओं को एक अनुपात दो में विभाजित करता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। ध्यान से देखिएगा, केंद्रक त्रिभुज की मध्यिकाओं को किस अनुपात में विभाजित करता है? तो इसका आंसर रहेगा एक अनुपात दो में विभाजित करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेखा गणित के जनक किसे कहा जाते हैं? तो इसका आंसर रहेगा रेखा गणित के जनक जो है तो यूक्लिड को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों क्वेश्चन पेपर का पार्ट टू आ गया, यानी कि साइंस के क्वेश्चन आ गए। तो चलिए साइंस के क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। यहाँ पे क्या बोला है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है। आप सभी लोग ध्यान से सोचिएगा और इसका आंसर बताइए। तो इसका आंसर रहेगा ल्यूमेन किसका मात्रक है, ज्योति फ्लक्स का। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। आई रिपीट, ल्यूमेन किसका मात्रक है, ज्योति फ्लक्स का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है। बताइए सूर्य होता है तो उसकी ऊर्जा किसके कारण उत्पन्न होती है? तो इसका आंसर रहेगा नाभिकीय संलयन द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्प्लावकता का संबंध किससे है? तो इसका आंसर है आर्किमिडीज से है। ठीक है, आर्किमिडीज जो है तो उत्प्लावकता से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी मनुष्य का समान तापक्रम होता है। यहाँ पे फ़ारेनहाइट पे बोला है, तो बताइए फ़ारेनहाइट पे किसी मनुष्य का समान तापक्रम कितना होता है? तो इसका आंसर रहेगा अंठानबे डिग्री फ़ारेनहाइट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। आई रिपीट, किसी मनुष्य का समान तापक्रम फ़ारेनहाइट में कितना होता है? अंठानबे डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? तो इसका आंसर है लेनेके ने किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीडीटी क्या होता है? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है, डीडीटी क्या होता है? तो इसका आंसर है नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है। ठीक है, अजैव अपघटनीय प्रदूषक कहलाता है डीडीटी। दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि डीडीटी का फुल फॉर्म क्या होता है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे कम होती है। तो बताइए किस रंग के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे कम होती है? तो इसका आंसर है कि बैंगनी रंग के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे कम होती है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों इसके पहले भी मैंने NFC से रिलेटेड कई वीडियो बनाई हैं, यदि आपने उन वीडियो को नहीं देखा तो प्लीज़ आप उन वीडियो को भी देखें। यहाँ पे एक आई टैप आ रहा होगा, आप वहाँ पर क्लिक करके भी देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, एक फ्यूज तार का उपयोग के लिए किया जाता है। बताइए एक फ्यूज तार का उपयोग किसके लिए किया जाता है?
आप सभी लोग कटआउट तो जानते होंगे, उस पर फ्यूज तार लगी रहती है, तो किसके लिए उसका यूज किया जाता है? तो इसका आंसर रहेगा अत्यधिक धारा प्रवाहित के समय विद्युत परिपथ को तोड़ने के लिए, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक सर्किट को जोड़ने के लिए प्रयुक्त टाँके में होता है। तो बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? इलेक्ट्रिक सर्किटों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त किए गए टाँके में क्या होता है? तो इसका आंसर है सीसा व टिन होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन को वायु में जलाने पर क्या प्राप्त होता है? बहुत ही कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है। तो इसका आंसर है कि हाइड्रोजन को वायु में जलाना है तो आप सभी लोग जानते हो हाइड्रोजन का सूत्र क्या होता है, हाइड्रोजन गैस का सूत्र होता है एच टू। इसके बाद वायु में क्या होते हैं, ऑक्सीजन होते हैं। जब इसको हाइड्रोजन को वायु में जलाएंगे तो कितना हो जाएगा, पानी हो जाएगा। ठीक है, एच टू ओ के मतलब क्या होता है, पानी होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। आई रिपीट, हाइड्रोजन को वायु में जलाने पर क्या प्राप्त होता है, जल प्राप्त होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा यंत्र समुद्र से ऊपर की वस्तु को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है? तो आप सभी लोग सोचें और इसका आंसर बताएं। तो इसका आंसर है पेरिस्कोप का उपयोग किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। आई रिपीट, कौन सा यंत्र समुद्र से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर रहेगा पेरिस्कोप यंत्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे स्थित है? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? तो इसका आंसर रहेगा भारत में वन अनुसंधान संस्थान के अंत कहाँ पे स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा देहरादून पे स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घड़े की स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा है। बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? तो इसका आंसर है स्थितिज ऊर्जा है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जीवाणु की खोज किसने की थी? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? तो इसका आंसर है जीवाणु की खोज किसने की थी? तो इसका आंसर है ल्यूवेन हॉक ने की थी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडवर्ड जेनर ने खोज की थी। बताइए एडवर्ड जेनर ने किसकी खोज की थी? तो इसका आंसर रहेगा चेचक के टीके की की थी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो बताइए रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो इसका आंसर रहेगा सात दशमलव चार होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। डॉक्टर, चित्रकार, शिल्पकार आदि के द्वारा प्रयोग किए जाने वाले कैल्शियम सल्फेट का लोकप्रिय नाम है।
तो इसका आंसर है प्लास्टर ऑफ पेरिस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिनी माता रोग किसके कारण होता है? बताइए जो मिनी माता रोग होता है किसके कारण होता है? तो इसका आंसर है बारह के कारण होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस गैस की उपस्थिति के कारण वरुण हरे ग्रह का रंग का दिखाई देता है? तो इसका आंसर है मीथेन गैस के कारण वरुण हरे रंग का दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पोर्टलैंड सीमेंट में जिप्सम मिलाने में मदद मिलती है। बताइए जो पोर्टलैंड सीमेंट होते हैं उसमें जिप्सम मिला दिया जाता है, क्यों मिलाया जाता है? तो इसका आंसर है सीमेंट को शीघ्र जमने से रोकने के लिए। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। दोस्तों अब पार्ट थ्री पे आ गए। पार्ट थ्री पे जनरल नॉलेज और करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो चलिए इन क्वेश्चन को भी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, कारगिल विजय दिवस किस दिन मनाया जाता है? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? तो इसका आंसर है कि कारगिल विजय दिवस जो है तो कब मनाया जाता है? छब्बीस जुलाई को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जुड़वा खनिज कहा जाता है, बताइए कौन से खनिज हैं जिसे जुड़वा खनिज कहा जाता है? तो इसका आंसर है कि सीसा और जस्ता को जुड़वा खनिज कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। श्वेत प्रकाश कितने रंगों से मिलकर बना होता है? तो आप सभी लोग जानते होंगे श्वेत प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहता है कहा जाता है। तो इसका आंसर है कि त्रिक बिंदु कहा जाता है। ठीक है, वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहते हैं तो उसे क्या कहते हैं? त्रिक बिंदु कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश को लिली का देश कहा जाता है? मैंने बताया था इसका आंसर। तो इसका आंसर है कि कनाडा को लिली का देश कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैरोमीटर का आविष्कार किसने किया था? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, एंगवा गैलिस्टा टोरिसेली ने किया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न महाचक्रवाती तूफान का नाम क्या था? तो आप सभी लोग जानते होंगे अम्फान था। ठीक है, अम्फान जो है तो हाल ही में बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न महाचक्रवाती तूफान का नाम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन भारतीय मूल के वैज्ञानिक हाल ही में अमेरिकी शीर्ष संस्था एनएसएफ के निदेशक बने हैं? तो बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है। दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि एनएसएफ का फुल फॉर्म क्या होता है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। तो इसका आंसर है सेतुरमन पंचनाथन। ठीक है, सेतुरमन पंचनाथन जो है तो अमेरिकी शीर्ष संस्था एनएसएफ के निदेशक बने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जैक्सा किस देश की स्पेस एजेंसी का नाम है? तो बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है।
तो इसका आंसर रहेगा जैक्सा जो है तो जापान की स्पेस एजेंसी का नाम है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से सक्षम है? तो इसका आंसर रहेगा राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनके प्रिपरेशन भी अच्छी हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए थैंक यू। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का PDF प्राप्त करना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां से जाके इस वीडियो का PDF प्राप्त कर सकते हैं।